भारतीय जनता पार्टी ने राज्यसभा प्रत्याशियों की सूची जारी करी और उसमें इन्होंने ऐसे कई कार्यकर्ताओं का नाम दिया जिनको उम्मीद नहीं थी कि वो राज्यसभा तक का सफर भी तय करेंगे। ऐसे में चंदौली की विधायक हैं sadhnaSingh हमारे साथ मौजूद और इनके चेहरे की खुशी भी देखी जा सकती है। विधायिका तो आप हैं ही, अब राज्यसभा का प्रत्याशी बनाया जाना कितनी खुशी हो रही है?
जी, सबको प्रणाम मेरा। और हम कार्यकर्ता हैं और आगे भी कार्यकर्ता ही रहेंगे। और, अ, हमें पार्टी ने इतना बड़ा दायित्व दिया है, हमें तो खुद विश्वास नहीं कल हो रहा था कि क्या हम राज्यसभा में चले गए, हमें उम-, उम्मीद नहीं था। लेकिन हम अपने केंद्र के सरकार और संगठन को, प्रदेश के सरकार और संगठन को ढेर सारी शुभकामना अपने प्रधानमंत्री जी को, मुख्यमंत्री जी को, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को, गृह मंत्री जी को, रक्षा मंत्री जी को, बंसल जी भाई साहब सबको देते हैं कि आपने एक सामान्य से कार्यकर्ता को विधायक बनाया और एक सामान्य से कार्यकर्ता को राज्यसभा में आपने भेजा है। इससे कार्यकर्ताओं के अंदर एक उत्साह जगी है कि कोई भी ईमानदारी और मेहनत से काम करेगा तो भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है कि किसी को भी कोई भी दायित्व मिल सकता है।
विधायक बनकर आप जिम्मेदारी उठाती थी, अब तो लख-, चंदौली से दिल्ली तक का भी आपका सफर रहेगा। लग रहा है आपको जिम्मेदारियां बढ़ेंगी?
अब देखिए, हमारे प्रधानमंत्री जी इ-, इतना हम लोगों को पढ़ा लिखा दिए हैं, इतना स-, समझदार बना दिए हैं काम कर, कराते कराते कि हम लोग जाएंगे तो कुछ उनसे सीखेंगे। जी।
महिलाओं का भरोसा भी आपको लग रहा है कि BJP पर बढ़ा है अन्य सरकारों की अपेक्षा?
जी, महिलाओं को तो हमेशा भाजपा ने ही सम्मान दिया है। भारतीय जनता पार्टी में जितनी सुरक्षित महिलाएं हैं बाकी किसी दल में नहीं है। जी।
बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थी चंदौली के विधायक हैं sadhnaSingh, जिनको BJP ने राज्यसभा का प्रत्याशी बनाया है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट रोहित के साथ संदीप खेर, BHARAT SAMACHar.